खाना ताजगन पुलिस और स्टीफ की जॉइंट कारवाई नेपाल से आगरा लाए गई 20 किलो चरस पकड़ी घी के डिब्बो में छुपा कर लाए गई थी नेपाल से आगरा चरस बरामा चरस के साथ दो नेपाली युफको को भी किया गया गिरफतार बरामा चरस के अंतररास्ट्रे बाजार में पांच करोड अनुमती कीमत पकड़े गई नेपाली युफको से 2100 इंडियन रुपे और 300 नेपाली करेंसी दो सिम भी बरामत आगरे में कहा सप्लाई होनी ती चरस जाच परताल में छुटी थाना ताजगन शेतर में हुई कारवा कल दिनांक 19 विलाई 2026 को STF आगरा युनिट और थाना ताजगन्ज के द्वारा सयुकत रूप से एक ड्रक्स स्मगल करने वाला गैंग पकड़ा गया है इसमें दो अभ्योग किरफ्तार हुएं एक अभ्योग नेपाल का रहने वाला है और दूतरा जिला मोतीहारी दिहार क रहने वाला है इन दोनों के कब्जे से लगबख साढ़े 20 किलो चरस परामत हुई है इंटरनेशनल मार्केट में इसकी अनुमानित कीमत लगबख 4-5 करोर रोपे इन्होंने इस चरस को एक घी के कनस्तर और डब्बे के पाम में तंसील करके उसके अंदर पैक करके रखा हु जारे हैं इसकी मोटसोप्रेंडी के बारे में रोचाओ के बारे में अघी जारेगी और आपाजम इस पर जब्धियों पर्देगी दो तो तो बढ़े विखा हुआ हुआ है